नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हमारे भारतवर्ष में बहुत सारे ऐसे पेड़ पौधे हैं, बहुत सारे ऐसे फल वाले पेड़ पौधे हैं जो हमको स्वस्थ बनाते हैं और साथ ही साथ हमारे जो जीवन है इसको सुखमय बनाते हैं। दोस्तों ये पेड़ पौधे, ये वनस्पतियाँ, ये जड़ी बूटियाँ हमारे जीवन में बहुत ही महत्व रखती हैं। दोस्तों कुछ ऐसे फल हैं जो बारह महीने हमको तो नहीं मिलते, लेकिन इनके पत्ते हमें बारह महीने मिलते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में जो पेड़ हम आपको दिखा रहे हैं, इसके भी फल बारह महीने आपको अवेलेबल नहीं होंगे, लेकिन इसके पत्ते आपको बारह महीने मिलेंगे। लेकिन दोस्तों इसके फल से कहीं ज़्यादा महत्व इसके पत्तों का है। दोस्तों देख लीजिए, अच्छे से इसकी पहचान कर लीजिए। इसका नाम है बेर। इसे गुजरात में बेरी के नाम से लोग जानते हैं। ये बेर का जो फल होता है बहुत ही पौष्टिक होता है, लेकिन दोस्तों इसका जो फल होता है वो भी कोई चमत्कार से कम नहीं या किसी भी तत्वों की इसमें कमी नहीं है। दोस्तों वेरी वेरी का यानी बेर का जो पत्ता होता है यह भी बहुत ही औषधि होता है। यहाँ तक कि इसकी जो छाल होती है, इसकी जो जड़ होती है, इसके फल, इसके बीज और इसके पत्ते सभी औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। दोस्तों चलिए जानते हैं कि इस बेर के पत्तों, इसके छाल तथा अन्य भागों का किस तरीके से किस बीमारी में आप प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले रिक्वेस्ट करते हैं, यदि वीडियो और जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन अप होता है और हम आपके लिए ऐसी जानकारियाँ लेकर आते रहते हैं। दोस्तों अगर आपको सिर दर्द की प्रॉब्लम रहती है, वैसे तो आप जानते हैं कि आज की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में लोगों को सर दर्द होना आम बात हो गई है, क्योंकि बहुत सारे टेंशन लेकर के आप चलते हैं, जिसकी वजह से आपका सर दर्द किया करता है। अगर आपको सिर दर्द की प्रॉब्लम है तो क्या करें, कहीं भी रास्ते में यह छोटा पेड़ अगर बेरी का मिल जाए तो उसको उखाड़ें, उसकी जड़ को लेकर के आएँ और इसे अच्छे से धो करके सिलबट्टे पर अच्छे से पीस करके इसका पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को अपने ललाट पर छौंपें। पाँच मिनट के अंदर ही आपके सिर के दर्द को यह खींचकर बाहर निकाल देता है। दोस्तों इतना फ़ायदेमंद होता है यह बेर का जो पत्ता होता है। दोस्तों अगर आपको जड़ नहीं मिल रहा है तो आप इस बेरी के पेड़ की छाल को भी पीस करके इसका पेस्ट अपने माथे पर लगा सकते हैं, इससे भी आपके सर दर्द सर दर्द से छुटकारा मिलता है। दोस्तों अगर आपके मुंह में छाले पड़ गए हैं, मुंह से दुर्गंध आ रही है या फिर आपके दांत में कीड़े पड़ गए हैं, तो इन सारी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए आप बेर के पत्तों को लाएं और इसका काढ़ा बना लें। काढ़ा बना करके इसमें थोड़ा सा फिटकरी पाउडर मिला करके इससे गरारा करें। इससे आपके मुंह के छाले तो ठीक होंगे ही, साथ ही साथ अगर आपके मुंह में दुर्गंध आती है, किसी से बात करने में आपको दिक्कत होती है, तो मुंह की दुर्गंध से भी आपको छुटकारा मिलेगा तथा अगर आपके दांत में कीड़े पड़ गए होंगे तो वो भी मर करके बाहर निकल जाएंगे। दोस्तों इसके साथ साथ अगर आपको बाल तोड़ की प्रॉब्लम हो गई है, कभी कभी देखने के लिए मिलता है, आपका बाल कहीं से किसी अंग से टूट जाता है, वहाँ पर फोड़ा या फुंसी हो जाता है। तो बाल तोड़ होने की अवस्था में आप क्या करें, इस बेर की पत्तियों को पीसकर इसका पेस्ट बना लें और इसे हल्का सा गर्म रख करके और बाल तोड़ के स्थान पर लगाएँ। इससे आपका बाल तोड़ बहुत ही जल्द ठीक हो जाता है। दोस्तों, इसके साथ साथ अगर आपके किसी अंग में फोड़े फुंसी हुए हैं, उसको भी यह ठीक कर देता है। दोस्तों, आइए जानते हैं सबसे बड़ा फ़ायदा, अगर आपको बिच्छू ने काट लिया है, बिच्छू ने डंक मार दिया है और आपको ज़्यादा पीड़ा हो रही है, दर्द हो रहा है, तो आप फ़ौरन बेल के पत्तियों का पेस्ट बनाएं, कूट पीस करके इसकी पत्तियों को और पेस्ट अच्छा सा बना लें और इस पेस्ट को जहाँ पर बिच्छू ने डंक मारा है वहाँ पर मोटे लेयर में लगा दें। पाँच मिनट के अंदर ही यह विष को नष्ट कर देता है। लेकिन दोस्तों, बिच्छू या सर्प के काटने पर इसका प्रयोग करें, लेकिन किसी वैद्य की निगरानी में करें। आराम मिल जाए उसके बाद किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाएं। दोस्तों, आज की वीडियो और जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं तथा अगर आपको यह वीडियो लाभकारी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई शुभकामना के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपना ध्यान रखें। Okay friends, take care and bye bye.